यहाँ पे चार है, पाँच है, नौ है, अट्ठारह है, चौंतीस है और यहाँ पे क्वेश्चन टैग दिया गया है। ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है, सीरीज का सवाल है। चलिए इसको समझते हैं कि किस तरह से कौन सा लॉजिक यहाँ पे यूज किया गया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक्चुअली किया क्या गया है कि ये जो चार देख रहे हैं आप यहाँ पे, इसमें दोस्तों चार, चार एक पाँच, चार नौ, नौ अट्ठारह और सोलह यहाँ पे हो जाएगा चौंतीस। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है कि चार देख रहे हैं तो चार में क्या हुआ है कि चार प्लस वन स्क्वायर कर दिया गया है। तो चार प्लस वन स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा, ये पाँच हो जाएगा, यानी कि ये सेकेंड संख्या आपका आ जाएगा। अब इसके बाद ये कैसे आया, तो इसमें क्या हुआ है दोस्तों कि यहाँ पे कर दिया गया पाँच प्लस दो स्क्वायर, तो दो स्क्वायर चार होता है, चार पाँच नौ, तो ये पाँच से नौ हो गया। अगला टर्म में क्या हुआ है कि नौ प्लस तीन स्क्वायर, तो तीन स्क्वायर नौ, नौ अट्ठारह, तो नौ प्लस तीन स्क्वायर हो गया, और ये हो गया आपका अट्ठारह प्लस चार स्क्वायर, यानी कि अट्ठारह प्लस सोलह, तो सोलह सोलह बत्तीस तैंतीस चौंतीस, तो अट्ठारह प्लस चार स्क्वायर हुआ, तो अगला हो जाएगा चौंतीस प्लस पाँच स्क्वायर, तो चौंतीस प्लस पाँच स्क्वायर मतलब पच्चीस प्लस चौंतीस, तो पच्चीस इधर कर दीजिए, चौंतीस यहाँ पे जोड़ दीजिए, नौ पाँच उनसठ हो जाएगा दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। दोस्तों सिंपली यहाँ पे सब में one square, two square, three square, four square, five square जोड़ दिया गया, तो लास्ट में चौंतीस प्लस पाँच स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि चौंतीस प्लस पच्चीस बराबर उनसठ। अगला चलिए देख लेते हैं। अगला दोस्तों सवाल है कि एक आरेख बनाइए, वेन डायग्राम का सवाल है कि जो पटना दिल्ली बिहार भारत के बीच में संबंध दोस्तों दर्शाता हो, पटना दिल्ली बिहार भारत। अब दोस्तों ये होगा क्या, देखिए सबसे पहले तो क्या करेंगे कि ये भारत का बना लेंगे, ये हो गया भारत का, ठीक है, ये हो गया हमारा इंडिया, इंडिया हो गया। तो इंडिया में क्या होगा दोस्तों कि इंडिया में आएगा आपको बिहार राज्य है, तो बिहार आ गया इसमें, ठीक है, ये हो गया बिहार। और बिहार के अंदर में दोस्तों ये इंडिया हो गया ना, भारत, बिहार आ गया इसके अंदर। बिहार के अंदर में दोस्तों क्या आएगा, पटना आएगा, तो ये पटना पी से हो गया। और ये जो दिल्ली आप देख रहे हैं, ये दिल्ली, ये इंडिया के अंदर में आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है, ये दिल्ली हो गया डी। यानी कि एक्चुअल डायग्राम आपका क्या बना है, यहाँ पे ऐसे देख लीजिए थोड़ा सा क्लीन, ये हो गया इंडिया, इसमें हो गया आपका ये बिहार, ठीक, ये हो गया पटना और ये हो गया दिल्ली। ये आपका एक्चुअल डायग्राम है, ठीक है। तो ऐसे करके दोस्तों बनेगा ऐसे ये, ठीक, तो ये आपका राइट हो जाएगा। अगला चलिए देख लेते हैं। अगला है कि एक आरेख बनाइए जो फूल, कपड़ा और उजला के बीच में, ये दोस्तों रंग है। तो एक बात तो दोस्तों तय है कि सफ़ेद, यहाँ पे देखिए उजला या सफ़ेद, उजला लिखिए या सफ़ेद लिखिए, बात दोनों एक ही है। तो फूल कपड़ा और सफ़ेद, तो फूल भी सफ़ेद होता है और कपड़ा भी सफ़ेद होता है। ये हो गया एफ से फूल, और कपड़ा को सी से कर दीजिए या के से कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये सी से हो गया कपड़ा। तो फूल तो कपड़ा हो नहीं सकता है और ना कपड़ा फूल हो सकता है, लड़का लड़की नहीं हो सकता है। तो लड़का जब लड़की नहीं होगा तो दोनों अलग अलग हो जाएगा, लेकिन दोनों ही मानव है तो ये मानव में आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे जो फूल है और कपड़ा है दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, तो दोनों अलग कर दिया, लेकिन सफ़ेद दोनों हो सकते हैं। वाइट यानी कि ये हो जाए डब्लू, सफ़ेद या उजला, ठीक है। तो ये ऐसे बनेगा आपका, ठीक है। ये सफ़ेद हो गया, ये तो सफ़ेद कपड़ा भी सफ़ेद हो सकता है, फूल भी सफ़ेद हो सकता है, लेकिन फूल कपड़ा अलग अलग है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपका सवाल बनेगा। और यहाँ पे चलिए हम आपको ये सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ, इसको आप बता सकते हैं तो चाहे तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तीन है, छः है, अठारह है, बहत्तर है, देखते हैं कौन बताता है सबसे पहले। और बहुत ही सिंपल सवाल है, थोड़ा सा ट्राई कीजिए, ट्राई कीजिएगा तो बन जाएगा। तो चलिए दोस्तों अभी बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत। और कल के सवाल को मैंने दोस्तों, कल का सवाल जो पूछा था उसका बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है, चाहे तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के देख सकते हैं, बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दे दिया है।